आज के वीडियो में आपको ऐश्वर्या राय के baby boy के बारे में बताएंगे। वीडियो शुरू करने से पहले मेरे चैनल को Subscribe कर ले और बेल आइकन पर क्लिक कर दें। जैसा कि आप सब जानते हैं कि ऐश्वर्या राय और अभिषेक बच्चन एक क्यूट सी बेटी आराध्या के पेरेंट्स हैं और आराध्या अब 10 साल की हो चुकी हैं। लास्ट कुछ समय से ऐश्वर्या राय की सेकंड प्रेगनेंसी के बारे में खूब चर्चा हो रही थी और उनकी प्रेगनेंसी को लेकर काफ़ी सारी रिपोर्ट्स भी सामने आ रही थी कि Aishwarya Rai second time pregnant है। और ऐश्वर्या को जब भी स्पॉट किया जाता तो उनके बारे में यही रिपोर्ट आती कि वो प्रेग्नेंट हैं और वो अपनी बेबी बम हाइड करते हुए दिखाई दे रही हैं। और अब रिसेंटली ऐश्वर्या राय के सेकंड प्रेगनेंसी के बाद उनकी सेकंड डिलीवरी को लेकर खूब चर्चा हो रही है और बहुत से रिपोर्ट्स में ये भी बताया जा रहा है कि ऐश्वर्या राय ने एक baby boy को जन्म दिया है। ऑल्दो इस बारे में अभी तक तो कोई ऑफिशियल न्यूज़ सामने नहीं आई है और ना ही ऐश्वर्या राय, अभिषेक बच्चन या उनके फैमिली में से किसी ने कुछ बताया है। बट रिपोर्ट्स में यही बताया जा रहा है कि Aishwarya Rai second time mother बन चुकी हैं और इस बार उन्होंने एक baby boy को जन्म दिया है। ऐश्वर्या राय के बेटे को लेकर खूब सारी चर्चा है और उन पर बहुत सारे न्यूज़ और बहुत सारे आर्टिकल्स भी लिखे जा चुके हैं और हर तरफ यही न्यूज़ फैलाई जा रही है कि वो एक baby boy की मदर बन चुकी हैं। आराध्या के 10 साल के बाद ऐश्वर्या और अभिषेक पेरेंट्स बने हैं तो उनके लिए ये बहुत एक्साइटमेंट का लम्हा होगा। बट ये न्यूज़ सच है या नहीं ये हम आपको अभी तक नहीं बता सकते because इस बारे में कोई भी ऑथेंटिक रिपोर्ट्स अभी तक सामने नहीं आई है। बट इस तरह की बहुत सारी रिपोर्ट्स सामने आ रही हैं कि वो सेकेंड टाइम मदर बनी हैं और इस बार वो baby boy की मदर बनी है। ऑल्दो अगर ऐसा कुछ भी है तो we already please to know कि वो दोनों पेरेंट्स बने हैं और उन्होंने baby boy को जन्म दिया है और हम उनको और उनके baby boy को ढेरों बधाइयाँ भी देना चाहते हैं। बट ऐश्वर्या और अभिषेक अगर इस न्यूज़ को डिनाई कर दे तब भी हम आपको ये न्यूज़ ज़रूर शेयर करेंगे। ऑल्दो तब तक हम यही बिलीव करेंगे कि वो दोनों फिर से पेरेंट्स बन चुके हैं और उनके baby boy के लिए हम उन्हें ढेरों बधाइयाँ देते हैं। आपको ऐश्वर्या राय के सेकंड बेबी के बारे में जानकर कैसा लगा और आप उनके बेबी के लिए कुछ नाम सजेस्ट करना चाहेंगे हमें कमेंट्स में बताना ना भूलें।